Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ अरबी के पत्तों की रसीलेदार सब्ज़ी। पाँच से छः हमने अरबी के पत्ते लिए हैं, बड़ी साइज़ के लिए हैं। अरबी के पत्तों को हमने अच्छे से धो लिया है और अच्छे से पोंछ के सुखा लिया है। सबसे पहले हमें अरबी के पत्तों के लिए बेसन का पेस्ट बनाना है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हमने चार चम्मच बेसन लिया है। बेसन में हम अजवाइन डालेंगे। जब भी कोई बेसन की चीज़ बनती है तो उसमें अजवाइन और हींग ज़रूर डालिए। अजवाइन, हींग, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर आधा छोटा चम्मच से कम डाला है। आधा छोटा चम्मच हम नमक डालेंगे। बेसन में पानी धीरे धीरे डालेंगे, एकाएक एकदम पे नहीं डालना है। अगर एकदम पे डाल देते हैं तो बेसन का पेस्ट पतला हो जाएगा। हमें पेस्ट को ना पतला चाहिए है और ना ही ज़्यादा थिक, हमें नॉर्मल थिक चाहिए है। थोड़ा पानी और ऐड करेंगे हम, मिक्स कर देंगे अच्छे से। बेसन का घोल बनके तैयार हो गया है। हमें बेसन के घोल को ना ज़्यादा थिक चाहिए है और ना ज़्यादा पतला। हमने बेसन को घोलने के लिए आधा गिलास से कम पानी यूज़ किया है। बेसन को पाँच मिनट के लिए हम रख देते हैं। तब तक हम गैस पर हम पत्तों को भाप में पकाएँगे, इसलिए हम गैस पर पानी रख देते हैं एक बर्तन में। पानी गर्म करने के लिए हमने गैस पर रख दिया है। पाँच मिनट से ज़्यादा समय हो गया है। अब हम बेसन के घोल को पत्तों में लगाना शुरू करते हैं और हमारा पानी भी अच्छे से बॉयल हो रहा है। तब तक हमें पत्तों के पीछे का जो डंठल है इसको हटा देंगे हल्का सा, इस टाइप से सारे पत्तों में से बीच का जो पार्ट है इसको निकाल देंगे, क्योंकि जब हम फोल्ड करेंगे तो इसे फोल्ड करने में थोड़ी दिक्कत होगी, इसलिए हम इसको हटा देते हैं। अब हम बेसन लगाना शुरू करते हैं। बेसन के घोल को हमें ऊपर से लेके नीचे तक अच्छे से लगाना है।
बेसन से पत्ते को पूरे में लपेटेंगे, ऊपर से लेके नीचे तक बेसन लगाना है। अब हम पत्तों को धीरे धीरे फोल्ड करते हैं। फोल्ड करते जाएँगे और बेसन को लगाते जाएँगे। इस तरह से थोड़ा टाइट करते हुए लपेटना है। पीछे के पार्ट से अच्छे से बंद करना है, जिसमें कि खुले ना पत्ते। पीछे साइड भी हम अच्छे से पत्तों में लगा देंगे बेसन चारों साइड से। अब हम दूसरे पत्ते में भी इस तरह से लगा देंगे। पीछे की साइड से हमें बेसन लगाना है, फोल्ड करते जाना है और साथ में बेसन भी लगाते हुए फोल्ड करना है। हल्का सा बेसन लगाएँगे। ऐसा करने से पत्ते बेसन से चिपक जाते हैं और पत्ते हमारे खुलेंगे भी नहीं। पानी में उबाल आ गया है। अब हम इसके ऊपर पोहा की छन्नी रखेंगे। पोहा की छन्नी में हम थोड़ा सा तेल लगा देंगे। तेल से जब हम पत्तों को यहाँ रखेंगे तो जब हम इनको पलटेंगे पत्तों को तो आराम से पलटे जाएँगे। इस तरह हम रख देते हैं। गैस के फ्लेम को हम मीडियम पे कर देंगे और ढक्कन से हम ढक देते हैं। एक दो मिनट हो गए हैं, अब हम चेक कर लेते हैं पत्तों को। एक साइड से पत्ते पक गए हैं, अब हम पलट देंगे। गैस को स्लो कर देंगे क्योंकि भाप से हाथ जलने के चांस रहते हैं। हमें दूसरी साइड भी पकाना है भाप में, मीडियम फ्लेम पर करना है गैस को और ढक देते हैं। जब तक पत्ते पक रहे हैं तब तक हम प्याज और टमाटर का पेस्ट बना के तैयार कर लेते हैं। प्याज डाल देंगे जार में, तीन हरी मिर्ची, अदरक लहसुन, थोड़ा सा पानी डालेंगे। अब हम प्याज और लहसुन के मिक्सर से पीस लेंगे। प्याज का पेस्ट बन के तैयार हो गया है। टमाटर की भी हम प्यूरी बना लेते हैं।
टमाटर की प्यूरी के लिए हमने दो छोटे साइज़ के टमाटर यूज़ किए हैं। अब हम पत्तों को फिर से चेक कर लेते हैं कि दूसरी साइड से पके हैं कि नहीं। अगर ये छलनी में से पत्ते अपनी जगह छोड़ दें तो समझ लीजिए पत्ते पक गए हैं। पत्तों को पकाने के लिए हमें पाँच मिनट लगे हैं। पत्तों को प्लेट में निकाल लेते हैं। पत्ते ठंडे हो जाएँ, इसके बाद हम पत्तों के छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे। अच्छे से ठंडे हो गए हैं, अब हम इनके पीसेस कर लेते हैं। हमें इस तरह से पत्तों के पीसेस करने हैं। सारे पत्तों के हमने पीसेस कर लिए हैं। अब हम इनको फ्राई कर लेते हैं। पत्तों को फ्राई करने के लिए हम कढ़ाई में ऑयल डाल देते हैं। तेल गरम हो गया है। अब हम पीसेस डाल देते हैं पत्तों के। गैस की फ्लेम को अभी हमने स्लो पे रखा है। पत्तों को हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है, हल्का ब्राउन हो गए हैं। अब हम एक प्लेट में पत्तों को निकाल लेते हैं। पत्ते अच्छे से हमने फ्राई कर लिए हैं। फ्राई करके आप सब्जी बनाएँगे तो ये काफ़ी टेस्टी लगेगी। अब हम सब्जी बनाना शुरू करते हैं। थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे। हमने एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल यूज़ किया है। तेल गर्म हो गया है। अब हम जीरा डाल देते हैं। आधा छोटा चम्मच जीरा है। जीरा ब्राउन हो गया है। अब हम प्याज का पेस्ट डाल देते हैं। प्याज को हमें स्लो फ्लेम पर अच्छे से ब्राउन करना है। प्याज का पेस्ट अच्छे से सिक गया है और ब्राउन हो गया है। अब हम यहाँ पर सबसे पहले सूखे मसाले डालेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा और डाल देते हैं, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। हमने पेस्ट में हरी मिर्ची डाली थी, इसलिए हम लाल मिर्च कम डालेंगे। पानी डाल देंगे थोड़ा सा।
नमक भी डाल देते हैं मसालों में, एक छोटा चम्मच नमक। कुछ नमक हमने बेसन के पेस्ट में भी डाला है, इसलिए हम यहाँ पर एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए, मिक्स कर देंगे। मसालों को भी हमें जब तक पकाना है, जब तक कि तेल ना छोड़ दें, तब तक हमें मसालों को अच्छे से पकाना है। मसालों ने भी तेल छोड़ दिया है साइड से। अब हम यहाँ पर टमाटर की प्यूरी डाल देते हैं। टमाटर की प्यूरी की जगह आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। मिक्स कर देंगे। पाँच मिनट के लिए हमें मीडियम स्लो फ्लेम पर टमाटर की प्यूरी को भी पकाना है। टमाटर की प्यूरी भी अच्छे से पक गई है। अब हम यहाँ पर पानी डाल देते हैं। हमने डेढ़ गिलास पानी डाला है। तीन पत्तों का यूज़ किया है हमने सब्जी बनाने के लिए। दो तीन मिनट हमें पानी को भी अच्छे से पकाना है। दो तीन मिनट हो गए हैं पानी को पकते हुए। अब हम पत्ते डाल देते हैं। जो पत्ते हमने फ्राई किए थे उन्हें डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। एक दो मिनट के लिए हमें पत्तों को भी ग्रेवी में पकाना है। एक दो मिनट पत्तों को भी हमने अच्छे से पका लिया है ग्रेवी में। अब हम यहाँ पर गरम मसाला डालते हैं। वन फोर्थ चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाले को भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस को हमने बंद कर दिया है। हमारी अरबी के पत्तों की सब्जी बन के तैयार हो गई है। एक बाउल में निकाल लेते हैं। आपको अरबी की पत्ती की सब्जी बनाते टाइम कुछ बेसिक बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले कि जब बेसन का जो घोल बनता है वो पतला ना हो, और दूसरा पत्तों को जब फ्राई करते हैं ऑयल में तो ठंडा होने के बाद ही फ्राई कीजिए, नहीं तो पत्ते हमारे खुल जाएंगे। अगर आपको हमारी Recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.